जैस्री कृष्ण मित्रो मित्रो आज आपको हम बताने जा रहें देनिक राशी फल दिनंक 31 मई 2021 सोमवार के दिन का तो आज के देनिक राशी फल के अनुसार आज शुब ग्रह नक्षत्रव चंद्रबल के प्रभाव से आज का दिन 12 में से 5 राशी वालों के लिए खास रहेग तो मित्रो आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल एश्टरो गुरुजी में मित्रो यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकान को अवश्य दबाएं जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँचे आप नित्य का राशी फल नई नई ग्यानवरधक जानकारियां हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें तो आज जेश्ठमास कुरश्ण पक्ष की सश्ठी तिती है सोमवार का दिन है आज दिन की सुरुबात श्रवन नक्षत्र से होगी और मकर राशी में चंद्रमा का संचरन होगा आज सुर्योदई प्राताहकाल पांच बच के तेविस मिनिट पर होगा और सुरियास्त साम के साथ बच के तेरह मिनिट पर होगा और आज राहुकाल प्राता हकाल 7 बच के 7 मिनिट से आरंब हो करके तो प्राता हकाल 8 बच के 51 मिनिट तक राहुकाल रहेगा तो आज राहुकाल के दोरान आप कोई भी शुब मांगलिक वा नया कारिय शुरू नहीं करें इस समय अवधि में किसी भी नई वस्तू की खरीदार करने से बचें और आज दिसा सोल रहेगा पूर्व दिसा में तो आज के दिन आप पूर्व दिसा की और मुख करके कोई भी शुब मांगलिक वा नया कारिय आरंब नहीं करें पूर्व दिसा की यात्रा से भी आप बचें यदि यात्रा करना आपके लिए अती आवश्यक हो तो अपने इष्ट देवता की स्रद्धा पूरवक पूजा आराधना करके अथवा इष्ट देवता के नाम मंत्रों का अधिक से अधिक संख्या में जाप करके यात्रा आप कर सकते हैं और आज का सरवस्रेष्ट शूब महुरत अभी जीत महुरत आरंब होगा प्रातहकाल 11 बच के 51 मिनिट से आरंब हो करके तो दोपर 12 बच के 46 मिनिट तक सरवस्रेष्ट बच शूब समय रहेगा तो इस शूब महुरत में आप कोई भी शूब मांगले कब नया कारिय आरंब कर स चाहते हैं तो इस समय अवधी में आप कर सकते हैं तो अब जानिये अपनी राशी के अनुसार आज आपके भागी के सितारे क्या बोलते हैं और आज के दिन आपको अपनी राशी के अनुसार क्या खास उपाय करना चाहिए जिससे के दिन आपका शूब रहे और कारिच छेत जीवर्ण में पूर्ण सहयोग वा समर्थन आपको मिलेगा, आत्म विश्वास भी आपका मजबूत रहेगा, भाई बहनों के साथ विचार मिलने से लाब की स्थितियां बहतर होगी, शुब संदे से प्राप्त होने से उत्साहा आपका बढ़ेगा, मित्रों का सहयोग भी विश्व को मजबूत बनाने के लिए नए अवसरों की प्राप्ती होगी, तो आज आर्थिक पक्षा आपका काफी अच्छा है, आज आपका भागिशाली अंक साथ है, शुब रंग आपका सफेद रंग है, सफेद रंग का प्रयोकारिश्चेत्र में आज अधिक सदिक पूजन करें, लाल पुष्प की मला अर्पित करें, यथा सक्ति बिल्व पत्र अर्पित करके, ओम नमहा शिवाय पंचाक्षरी महा मंतर का यथा सक्ति जाप करें, तो इसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुब होगा सफलता दायक आज रहेगा, अगली राशी है अर्पिता का सहयोग आपको मिलेगा, अटके हुए कारे आपके पूरे होंगे, व्यापारी वर्ग को नए उद्यमों से लाव प्राप्त होंगे, तो आज कोई पुरानी इच्छा भी आपकी पूरी हो पाएगी, आज आपका आर्थिक पक्ष बहतर रहेगा, तो आज आपका भग्यशाली अंक पांच है, शुबरंग आपका लाल रंग है, लाल रंग का प्रियो कारी छेत्र में आज अधिक सदिक आप करेंगे, तो आपको विशेश लाप की प्राप्ती होगी, तो आज सभी प्रकार की विग्न संकटों से मुक्ती पाने के लिए आपका विशेश उपाई इस प्रकार से ही, प्राता हकाल इस नान करने के पस्चात भगवान जी को कच्चा दूद अर्पित करें और हल्वे का भोग अर्पित करके ओम सोमेश्वराय नमा इस महामंतर का यथा शक्ती जाप करें तो यसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुब होगा सफलता दायक आज रहेगा अगले राशी है मिथुन मिथुन राशी वालों को आज शुब परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं युक्ति और व्यभार से कारेचेतर में आप सब कुछ पराप्त कर पाएंगे अधिकारी वर्ग की मदद से जटिलताएं खत्म होगी घर के छोटे सदसे के साथ अच्छा समय वितित अवश्य करें अच्छा व्यभार करें संतान पक्षे से आपको आज थोड़ी से परेशानी हो सकती हैं बाहर के खानपान से परहेच करें अन्यथा स्वास्थ आज आपका प्रभावित हो सकता है व्यापार व्यभसाय में कोई नया सोधा आपके लिए फाइदे मन होगा आपकी लाइप में वैसे मधूरता बनी रहेगी कोई उपहार आपको मिल सकता है परिवारिक संपत्ती का विकास कर पाएंगे राजनीती से जुड़े लोगों को आर्थिक लाप के प्रभल योग हैं तो आज आर्थिक पक्षाप का मजबूत रहेगा आज आपका भाग्यशाली अंक आठ हैं शुब रंग आपका हरा रंग है हरे रंग का प्रियोग कारी छेत्र में आज अधिक सदिक आप करेंगे तो आपको विशीश लाप की प्राप्ती होगी तो आज सभी प्रकार के विग्न संकटों से मुक्ती पाने के लिए आपका विशीश उपाईस प्रकार से हैं प्रातहका लिष्णान करने के गंद पुष्प अक्षत के द्वारा पुजन करें। आप करेंगे तो आप काफी सफल रहेंगे। योग्यता को निखारने के लिए कारिशली में बदलाव की आवशकता आपको रहेगी। कहीं शुब संदेश आपको मिलेंगे। जिससे मन भी आपका प्रसन्न होगा। साथ ही बहुत दिनों पस्चात पुराने मित्रों से मुलाकात के योग है। भाई बहन के मदद से पुरानी समस्याओं का अंत होगा। लेकिन अनावशक खर्चे से आज आपको बजना चाहिए। नए निवेस के लिए अभी समय उत्तम नहीं है। आज आपका भाग्यशाली अंकछे है। शुब रंग आपका केसरिया रंग है। केसरिया रंग का प्रियोग कारिछेत्र में आज अधिक सदिक आप करेंगे। तो आपको विशीश लापकी प्राप्ती होगी। तो आज सभी प्रकार के विग्न संकटों से मुक्ती पाने के लिए आपका विशी सुपा इस प्रकार से हैं। आज का दिन आपके लिए मिश्रित प्रकार से मिल सकते हैं। तो आज आर्थिक प्रकार के विग्न संकटों से मुक्ती पाने के लिए आपका विशी सुपा इस प्रकार से हैं। प्राताहकाल इस नान करने के पश्चात शिवु परिवार की यथा शक्ती पूजन करें। बिलवपत्र अर्पित करें। मिश्री का भूग लगा करके ओम स्री उमा पतिये नमा इस महा मंतर का यथा शक्ती जाप करें। तो इसा करने से पूरा दिन आपके लिए शूब हो वह सफलता दायक आज रहेगा। अगली राशी है कन्या। लाइप में आपके सम्मान में वरद्धी होगी। साज़ेदारी पार्टनर्शिप में किये गए व्यापार विवसाई से आपको लाब मिलेंगे। निवेस करने से धन संपदा में बड़ोत्री होगी। तो आज आर्थिक वक्षे भी आपका मजबूत रहेगा। आज आपका भग्यशाली अंक तीन हैं। शुबरंग आपका केसर्या रंग हैं। केसर्या रंग का प्रियोकारी छेत्र में आज अधिक सदिक आप करेंगे। तो आपको विशेश लाब की प्राप्ती होगी। तो आज सभी प्रकार के विग्न संकटों से मुक्ती पाने के लिए आपका विशेश उपा इस प्रकार से हिन प्रातहका लिश्नान करने के पश्चात भगवान सिव जी पारवती जी को पंचामरसे श्नान करावी शुद्ध जल गंगा जल अरपित करें और यथा शक्ति वस्त प्राशिवालों को आज शुबु परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं सहजी सभी काम समय पर आपके पूरे होते नजर आएंगे जिससे मन आपका संतोष्ट होगा व्यापार व्यवसाई से संबंदित को अनुभव प्राप्त होंगे और विबिन्न चेत्रों में आपकी कर सकते हैं जीवन साती का सहयोग समर्थन आपको मिलेगा ससुराल पक्षे से संबंद में कड़वाहट के संकेत हैं नया व्यापार सुरू करने में भाग्य का साथ आपको मिलेगा लाप की स्तितियां आपके लिए बहतर होगी किसी भी तरह के संक्रमन से सतर करहने की आवश तो आज सभी प्रकार के विगन संकटों से मुक्ति पाने के लिए आपका विशी शुपा इस प्रकार से हैं प्राता हकाल इसनान करने के पस्चात भगवान सिव जी को कच्चे दूद से इसनान करावें शुद्ध जल गंगा जल अर्पित करके यथा शक्ति शरंगार करें ह खलवे का भो गर्पित करके ओम रुद्राय नमा इस महामंतर का यथा शक्ति जाप करें तो इसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुप हो वह सफलता दायक आज रहेगा अगले राशी है वरश्चिक वरश्चिक राशी वालों को आज शुप परिनाम इस प्रकार से मिल सक करेंगे आज वही कारी करें जिससे बनने की उम्मीद ज्यादा हो या जिन में आपका मन ज्यादा लगता हो अच्छे भोजन से स्वास्त में वरद्धी होगी मित्रों और बंदू जनों के कारण तनाव होने से घर में क्लेस की स्थिति पैदा हो सकती है इसलिए आज आज आ करहकर के व्यभार करने की आवशकता रहेगी लाइप में भी सावधानी आवश रखें क्रोध से रिस्तों में दरार पड़ सकती है धनलाप के लिए आज आज आपको अधिक महनत करना पड़ सकती है सायंकाल के समय किसी शुब मांगली करेकरम में जाने का अवसर प्राप्त होगा महत्तो पुर्ण कारियों की गोपनिता बनाए रखे आपको लाब होगा तो आज आर्थिक प्रक्षाप का मध्यम है आज आपका भाग्यशाली अंक छे है शुब रंग आपका केसरिया रंग है केसरिया रंग का प्रियुकारी छेत्र में आज अधिक सदिक आप तो आपको विशेश लाब की प्राप्ती होगी तो आज सभी प्रकार के विग्न संकटों से मुक्ती पाने के लिए आपका विशेश उपाई इस प्रकार सहीं प्रातह का लिश्नान करने के पश्चात शिव परिवार की गंद पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन करें मि प्राशी वालों को आज शुब परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कारे छेतर में आपकी धाक जमेगी एक के बाद एक मामले आपके सुलत्य चले जाएंगे धर्म कर्म के कारियों में रूची आपकी बढ़ेगी किसी महान हस्ती के दरसन लाब होंगे उदार और आंक के करण कश्टा आपको हो सकता है स्वास्था आपका प्रभावित हो सकता है खानपान पर सयम अवश बरते समय के अनुसार चलने से आप उन्नती प्राप्त करेंगे देने की व्यापारियों के लिए समय काफी उत्तम है अविवाहित जातकों को विवाह संबंदी शुब समाच प्राप्त होंगे गुप्त सत्रों पर विजय स्री की प्राप्ती होगी विध्यार्थी वर्ग की किसी अनुभवी वेक्ति से भेंट काफी फाइदे मन होगी तो आज आर्थिक पक्षा आपका मजबूत है आज आपका भगशाली अंक चार है शुबरंग आपका बेंगनी बेंगनी रंग का प्रियोकारी शेतर में आज अधिक सदिक आप करेंगे तो आपको विशेश लाप की प्राप्ती होगी तो आज सभी प्रकार के विध्य शंकटों से मुक्ती पाने के लिए आपका विशेश उपा इस प्रकार से है प्राताहका लिश्णान करनके करके ओम सोमेश वराइनमा इस महामंतर का यथा शक्ति जाब करें ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुबो वह सफलता दायक आज रहेगा अगले राशी है मकर मकर राशी वालों को आज शुबो परिणाम इस परकार से मिल सकते हैं दामपत्य सुख में वरती होगी संतान की उन्नती से मन संतुष्ट रहेगा जटिल कारी किसी बड़े अधिकारी की मदद से पूरन होते नजर आएंगे लाबदायक उपक्रमों का संचालन भी कर पाएंगे हलाकि पडोसियों दोरा कुछ परिशानी आपको हो सकती है धेरी धारन करें समाजिक छेतर में प्रतिष् आपकी मजबूत होती चली जाएगी तो आज आपका भाग गिशाली अंकछे है शुबरंग आपका बादा मी रंग है बादा मी रंग का प्रियुक कारी छेतर में आज अधिक सधिक आप करेंगे तो आपको विशेश लाब की प्राप्ती होगी तो आज सभी प्रकार के मेवेध्य अरपित करें बिलवपत्र धतुरा चड़ावें और बेट करके ओमनमाहशिवाई पंचाक्षरी महामंतर का यथा शक्ती जाप करें एसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुबुवा सफलता दायक आज रहेगा अगली राशी ही कुम्भ राशी वालों को आज शुब परिणाम इस प्रकार से मिल सकते ही नियोजित कारेकरम में आप सफल रहेंगे आर्थिक लाप का सुवसर मिलेगा पिता के सहयोक से लाप की इस्तिती बहतर होगी किसी बड़ी हस्ती से मेल मुलाकात के योग हैं महनत और समर्पन से किये गए कारियों में आपको विस परक में समय वर धन की बरबादी आप नहीं करें आज विसेश सावधानी बरतें तो आज आर्थिक प्रक्षवे से मजबूत रहेगा आज आपका भाग्यशाली अंकर्च साथ हैं शुब रंग आपका बादामी रंग हैं बादामी रंग का प्रियोकारी छेतर में आज अध यह सदिक आप करेंगे तो आपको विशेश लाब की प्रापती होगी तो आज सभी प्रकार की विग्न संकटों से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेश उपाहिस प्रकार से प्राथकाल इस नान करने के पशचाद भगवान शिव जी को केसर मिले हुए दूद से इस नान मीन राशिवालों को आज शुबु परिनाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कारी छेत्र में जरूरी प्रजेक्टों पर पक्ष और विपक्ष के लोगों का सहयोग मिल सकता है किसी महातोकांग्शी योजना की शुरवात कर सकते हैं माता से किसी बात को लेकर मैदभेद हो सकते हैं, इसलिए विनमर व्यभार अवश्य करें, आर्थिक स्थिति का ध्यान रखें, किसी भी तरह के लेन देन से दूरी बना करके आज रखें, व्याई भार आपका बढ़ सकता है, व्यापार में अति आत्म विश्वास आपके रंग हैं, जामुनी रंग का प्रियोकारी छेत्र में आज अधिक सदिकाप करेंगे, तो आपको विशेष लाप की प्राप्ती होगी, तो आज सभी प्रकार के विग्न संकटों से मुक्ती पाने के लिए, आपका विशेष उपाई इस प्रकार से हैं, प्राता है काल, इस्न करने से पूरा दिन आपके लिए शुबो बस सफलता दायक आज रहेगा तो मित्रो आशा करता हूँ कि आपको हमारी यह देनिक राशी फल की जानकारी पसंद आई होगी यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक वशेयर अवश्य करें धन्यवाद जैस् तरीक रश्नमित्रों फिर मिलेंगे